अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को knowledge 4 indian. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Vantej Toothpaste के बारे में। अब इस टूथपेस्ट के फ़ायदे क्या हैं, कैसे यूज़ करना है, क्या साइड इफ़ेक्ट है, क्या प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो सबसे पहले प्राइस से शुरुआत करें तो देखिए वन सेवेंटी सेवन रुपीज़ में ये आपको 50 ग्राम ट्यूब मिलता है, वहीं तीन सौ सत्रह रुपये में ये आपको 100 ग्राम ट्यूब भी मिलता है। तो प्राइस समय के अनुसार बढ़ती रहती है। तो जो आज की प्राइस है वो उधर मैंने आपको बताया है। और ये जो है Dr Reddy's वालों का है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है। अब इसको ख़रीदना कहाँ से है तो देखिए इसको आप कोई भी जो एलोपैथी मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से आपको इजीली मिल जाएगा, या फिर आप इसको ऑनलाइन भी खरीद सकते हो। तो ऑनलाइन ख़रीदना है तो मैं नीचे लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, तो उधर से क्लिक करके आप इसको घर बैठे बैठे मंगा सकते हो, वो भी डिस्काउंट के साथ। अब बात करें कंपोजिशन के बारे में, इसमें क्या-क्या है तो देखिए इसमें है कैल्शियम सोडियम phospho silicate, इसके अलावा स-, जो है आपको मिलेगा सिलिका, ग्लिसरीन, इस प्रकार से इंग्रेडिएंट है जो कि आप खुद भी स्क्रीन पर देख सकते हैं। और एक ये जो है वेजिटेरियन टूथपेस्ट है, मतलब सभी लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए इधर हम इसके फ़ायदे के बारे में बात कर लेते हैं। तो जैसे कि आपको पता है ये टूथपेस्ट है जो कि हमारे दांतों के लिए बनाया गया है। तो ये देखिए ये हमारे दांतों को मजबूत करने में काफ़ी मदद करता है। इसके अलावा अगर दांतों में पीलापन है या फिर हम बोलें तो दांतों को सड़ने से ये बचाता है ये Vantej Toothpaste. इसके अलावा सबसे अच्छा है ये sensivity के लिए। मेनली ये जो है टूथपेस्ट सबसे ज़्यादा यूज़ में, अ, किया जाता है sensivity के लिए। जैसे कि आपको ठंडा गर्म लगता है, कुछ भी, अ, आप लेते हैं तो या तो ठंडा लेंगे तो बहुत ज़्यादा ठंडा लगेगा या गर्म लगेगा, कुछ गर्म चीज़ लेंगे तो कहीं ना कहीं sensivity की प्रॉब्लम है, तो उसमें ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। ये करता क्या है कि आपका जो एनामल होता है उस एनामल को प्रोटेक्ट करता है और उसको मजबूत करता है, जिससे कि आपकी जो sensivity है वो सही हो सके। इसके अलावा जो दांतों की जो, अ, या तो हम बोलते हैं कि जो दांतों की नस होती है, नर्व होती है, उनको ही मजबूत करता है। इसके अलावा आपके जो मसूड़े होते हैं उनको हेल्दी रखता है, उनको मजबूत करता है, और पायरिया जैसी शिकायत है तो उसमें भी फ़ायदा करता है। तो इस प्रकार से जो है इसके फ़ायदे हैं इस टूथपेस्ट के। तो sensivity की अगर प्रॉब्लम है ना तो काफ़ी लोगों को इससे फ़ायदा मिला है। ये आपके एनामल जो लेयर होती है उसके लिए बहुत अच्छा होता है, उसको, अ, मजबूत करने के लिए। अब यूज़ कैसे करना है इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो देखिए जैसे नॉर्मल टूथपेस्ट आप यूज़ करते हैं वैसे यूज़ करना है, और इसको एक दिन में जो है आप दो बार तक यूज़ करें, एक तो सुबह, अ, उठने के बाद और रात में सोने से पहले। इस प्रकार से यूज़ करना होता है। और उसको जो है मेल फीमेल कोई भी यूज़ कर सकते हैं, अ, लेकिन ये जो है छोटे बच्चों के लिए नहीं है, बड़े बच्चे कर सकते हैं। अगर कोई प्रॉब्लम है तो डॉक्टर की सलाह से, जो डेंटिस्ट होते हैं उनकी सलाह से कर सकते हैं। अब इसको कब तक यूज़ करें तो देखिए इसको आप रेगुलर यूज़ कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है तो आप जो है इसको तीन महीने यूज़ करें, तीन महीने तक यूज़ करें और अच्छा फ़ायदा आपको मिल जाएगा। इसके बाद आप कोई नॉर्मल टूथपेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, हालांकि इसको रेगुलर भी यूज़ करें कोई इधर दिक्कत नहीं है।
अब इधर साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो इस toothpaste का कुछ भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, तो बिल्कुल आप यूज़ करके इसको देख सकते हैं। अब कोई दूसरा toothpaste इसके साथ यूज़ कर सकते हैं या नहीं, तो कर सकते हैं। आप ऐसा कर सकते हैं, मान लीजिए सुबह आपने इसको यूज़ कर लिया और रात में जो है आप कोई दूसरा toothpaste यूज़ कर लें, ऐसा आप करके देख सकते हैं। अब इधर फ़ायदा कब तक देखने को मिल जाएगा, तो देखिए कम से कम आप इसको एक महीना ज़रूर यूज़ करें, एक से दो महीना तो यूज़ करके देखें, एकदम से आपको किसी भी चीज़ का फ़ायदा नहीं मिल जाएगा। अब इधर मैं कुछ एडवाइस भी दूंगा जो कि आपको फॉलो करना है अगर आप ये toothpaste यूज़ करते हो तो। जैसे कि अल्कोहल, स्मोकिंग, गुटखा, पान मसाला, तंबाकू, ये सब बंद करना पड़ेगा। अगर आप ये सब करते हैं तो आपको किसी भी चीज़ का या कोई भी toothpaste आप ले लें उसका फ़ायदा नहीं मिलेगा। और बहुत ज़्यादा चाय कॉफ़ी पीते हैं वो कम कर दें, ऑयली मीठा ये सब बंद कर दें। और देखिए एक दिन में कम से कम दो बार ब्रश करना ज़रूरी है। जैसे कि आपने एक तो सुबह कर लिया और रात में खाने के बाद या रात में सोने से पहले, ऐसा भी आप कर सकते हो, क्योंकि दो बार आप ब्रश करोगे तो आपको अच्छा फ़ायदा मिलेगा। अब देखिए अगर आपके दांतों में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो ये जो है toothpaste केवल काम नहीं करेगा। इसके अलावा बहुत सारे ट्रीटमेंट कराने पड़ते हैं, मेडिसिन खाने वाली भी लेना पड़ती है। तो उसके लिए आप डॉक्टर से मिलें जो होते हैं डेंटिस्ट, दांतों के डॉक्टर, उनसे मिलना पड़ेगा। तो अगर कोई बीमारी है तो बीमारी के लिए तो आपको डॉक्टर से सलाह लेनी पड़ेगी। तो इधर मेरा वीडियो ख़त्म होता है और इसके अलावा और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 indian.